Uttar Pradesh के जनपद बहराइच स्थित विश्व प्रसिद्ध ग़ाज़ी मियाँ की दरगाह पहुँची भाजपा समाज के राज्य मंत्री किन्नर कल्याण बोर्ड की उपाध्यक्ष सोनम चिश्ती। आपको बता दें, किन्नर ने ग़ाज़ी मियाँ की दरगाह पर चादर चढ़वाई और भाजपा सरकार की 2022 में वापसी और योगी आदित्यनाथ के दोबारा मुख्यमंत्री बनने की दुआएँ मांगी। ग़ाज़ी मियाँ की दरगाह पर पहुँची राज्य मंत्री सोनम किन्नर ने मीडिया से रूबरू होते हुए बताया कि ग़ाज़ी मियाँ संत है और मैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के लिए दरगाह पर आशीर्वाद मांगने आई हूं कि भाजपा की 2022 में जीत हो और योगी आदित्यनाथ एक बार फिर uttar pradesh के मुख्यमंत्री बने। वहीं साथ रही जिला कार्य समिति सदस्य गुड्डन किन्नर ने बताया कि किन्नर समाज के उत्थान के लिए हर संभव कार्य किए जाएंगे। इस अवसर पर समाज कल्याण जिला कार्य समिति सदस्य गुड्डन किन्नर व गुरु नीलम किन्नर के साथ भाजपा समर्थक मंच अल्पसंख्यक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हाजी लुकमान खान भी मौजूद रहे।
अ, जी आज आपका बहराइच दरगाह शरीफ आना हुआ है, क्या मकसद है?
सबसे पहले मैं जितनी भी जनता है उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद, आपके सभी पोर्टल मीडिया को धन्यवाद देती हूँ। आज अ, हम जो है हमारी गुड्डन किन्नर जी समाज कल्याण जिला कार्य समिति सदस्य लखनऊ की हैं और हमारी नीलम जी हमारी गुरु जी और मैं, हम लोग आज तीन जिलों की अ, यात्रा पे हूँ और हम लोग किन्नर समाज को बीजेपी से जोड़ने का काम आज हमने तीन जिलों में किए हैं, अ, गोंडा, बहराइच और श्रावस्ती। सावत जी,
श्रावस्ती।
मतलब आपका ये मंडलीय कार्यक्रम था।
तो जी, तो तीन जिलों में गई हूँ और उसी में, अ, बहराइच में आई तो आपके बारगाह रिसाला दरगाह में मैंने आपकी बारगाह में, अ, प्रार्थना करने, उनसे आशीष मांगने आई हूँ।
हम्म।
हमारे माननीय श्री योगी आदित्यनाथ जी के लिए आशीर्वाद मांगने आई हूँ बाबा जी से, क्योंकि यहाँ ये संत हैं और सभी जात धर्म लोग आते हैं, तो मैं इनके, अ, आज इनके मंदिर आई हूँ इनसे प्रार्थना करने बाबा से, जो बाबा 2022 में माननीय श्री योगी आदित्यनाथ जी की फिर से पूर्ण बहुमत से सरकार बने और नव वर्ष सभी के जीवन में खुशहाली हो, मंगल हो। इसी शुभकामना के साथ हम लोग बहुत आभारी हैं देश की जनता की। uttar pradesh राज्य में पूरी मुसलमान समाज, मुस्लिम समाज, क्रिश्चियन समाज, सिख समाज, फारसी, बुद्धिस्ट जितने भी हैं, नौजवान, किसान, युवा, सभी लोग की, माँ बहनों की, अ, इस बार 2022 में बीजेपी को वोट देने का मन है और 2022 में पूर्ण बहुमत से माननीय योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री बनेंगे, यही प्रार्थना करने आई हूँ।